सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। सभी भाइयों का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Sansaniwal Dairy Farm पे। आज की वीडियो हम हमारे ज़िले से ही बना रहे हैं, भिवानी ज़िले से। भिवानी वो ज़िला मैं कहूँगा बहुत सारे भाई अपने अपने ज़िले को ज़िले को प्रमोशन कर प्रमोशन करते हैं, लेकिन मैं आपको एक रियलिटी बताना चाहता हूँ। भिवानी वो ज़िला है जहाँ से Milk रिकॉर्डिंग में सबसे ज़्यादा भैंसें लगती थी, जब बहुत ज़्यादा क्रेज़ होता था Milk रिकॉर्डिंग का। तो आज हम भिवानी ज़िले में हैं, बीरण गांव में। बीरण गांव जो कि भिवानी से तोशाम रोड के ऊपर गांव है, मेन रोड के ऊपर ही। और भाई साहब के पास बहुत सुंदर जोटी है, पहले ब्यांत की बच्चा देने वाली। इसके बारे में डिटेल से जानकारी लेंगे, पूछेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार।
भाई साहब क्या नाम है अपना?
सुखबीर।
सुखबीर। तो भाई साहब कौन सी बार पहली बार ब्याएगी जोटी है?
हाँ, पहली बार।
कितने दांत है भाई साहब ये?
चार दांत।
आपने खरीदी है या घर घर की तैयार की है?
घर की।
घर की तैयार की है, चार दांत जोटी। तो इसके बारे में बताओ भाई साहब, इसकी माँ कितना दूध देती है?
इसकी माँ तेईस चौबीस किलो।
तेईस चौबीस किलो। तो अभी अपने पास ये या बेच दी इसकी माँ?
इसकी माँ बेच दी।
कभी रिकॉर्डिंग, Milk रिकॉर्डिंग में भी लगाई थी?
नहीं, नहीं।
घर ही रखते हो बस? तो भाई साहब इसका बाप कौन है, इसका फादर कौन है पता हो?
वो तो चार साल पहले करवाया था, अब उनतीस नंबर इसका बीज तक रखा है।
चार साल पहले जब ये कौन था इसका बाप?
उस, उसका बीज के बारे में पता नहीं।
अच्छा अच्छा, इसके फादर का पता नहीं। बहुत सारी वीडियो में हम पूछते हैं कि इस जो कटड़ियाँ हैं, जो भैंसे हैं, उनका फादर कौन है। लेकिन मैं बार बार ये बात कहता हूँ कि बहुत सारे जो हमारे किसान भाई हैं वो अभी थोड़ी जागरूकता आई है, पहले पता नहीं, ध्यान नहीं रखते थे कि इनका जो फादर है, इनका बाप है, वो कौन है। चार दांत जोटी, चौबीस किलो दूध माँ का रिकॉर्ड, चौबीस किलो दूध माँ ने दिया हुआ भाई साहब के घर। तो भाई साहब कितने दिन रह गए इसके बच्चा देने के?
या दस एक दिन हो जाए।
दस दिन में बच्चा दे देगी। देखिए अभी फुल साइज की जोटी है। जो भाई वीडियो देख रहे हैं, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो मैं बताना चाहूँगा, वीडियो में शायद आपको पता नहीं ये छोटी लग रही है या बड़ी लग रही है, लेकिन जब आप दे, आके देखेंगे खुद अपनी आंखों से तो बहुत बड़ी जोटी है, साइज में फुल फुल साइज की जोटी है। दूसरे तीसरे ब्यांत की जो बड़ी भैंसें हैं वो भी बहुत कम आपको इतनी लंबी ऊंची देखने को मिलेंगी। ये देखिए पूंछ में थोड़े से बाल वाइट। और भाई साहब इसको बेचने का विचार है या घर रखने का विचार है?
ब्याह के बाद में देखेंगे,
ब्याने के बाद देखेंगे। तो कोई कीमत वगैरह का आइडिया?
अब बाद में लगाएं क्या।
है।
अच्छा, ब्याने के बाद ही सोचेंगे कीमत के बारे में भी। तो इसको भाई साहब अभी जैसे कि दस दिन रह गए ब्याने के, तो ब्याने से पहले अपने हरियाणा में बहुत सारे भाई घी देते हैं, बहुत सारे सरसों का तेल देते हैं, आपने क्या दिया झोटी को?
हाँ। मैंने तेल भी दिया है, घी भी दिया है।
तेल कै, कैसे दिया, कब दिया?
तो तेल दिया होगा पहले तो फरवरी में दिया, जनवरी फरवरी में, फिर मार्च में दिया, ये भी इसको घी दिया।
हाँ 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 हाँ। घी कितना दिया?
घी दे दिया वो पंद्रह किलो इस साल में।
पंद्रह किलो। कि इस साल में तो कितना कितना दिया, क्या तरीका रहता है? दो सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम, आधा किलो?
नहीं, एक दिन छोड़कर एक दिन पाइया कहता है। दो सौ
अच्छा, एक दिन छोड़ के एक दिन ढाई सौ ग्राम घी भाई साहब ने दिया है और बता रहे हैं ब्याने के बाद, बच्चा देने के बाद ही बेचने का विचार करेंगे अगर करेंगे तो।
दो सौ ढाई सौ ग्राम।
तो भाई साहब मोबाइल नंबर बताना अपना।
चौरानवे एक सौ पैंसठ नवासी एक सौ अठहत्तर।
चौरानवे एक सौ पाँच पैंसठ नवासी एक सौ अठहत्तर। ठीक है, ठीक है, ये कॉन्टैक्ट नंबर भाई साहब का नीचे स्क्रीन में भी चल रहा है, आप पूछ सकते हैं झोटी के बारे में। बीरण गांव से ये वीडियो हम आपके लिए लेके आ रहे हैं जो कि भिवानी ज़िले में है। और भाई साहब ने हमें बताया ढाई सौ ग्राम घी एक दिन छोड़ के एक दिन दिया है। और हरियाणा के जो पशुपालक हैं, जो किसान भाई हैं, उन्हीं की मेहनत के कारण आज हरियाणा, मैं कहूँगा, पशुपालन के काम में एक नंबर पे है। तो भाई साहब और भी अभी एक ही झोटी रखी है या और भी पशु रखे हैं?
नहीं पर इस, और बेच दिए।
बेच दिए।
एक लिया था और बेच दिया मार्च में।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है भाई, वो बताना कमेंट्स में आपको कैसी लगी झोटी, और कुछ जानकारी लेना चाहते हैं झोटी के बारे में या बात करना चाहते हैं भाई साहब से, तो इनका कॉन्टैक्ट नंबर नीचे स्क्रीन में चल रहा है। सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार।